आज भाइयों उनके लिए बताऊंगा जिनके बीपी बढ़ा रहता है और बीपी की दवाई खा रहे हैं फिर भी आराम नहीं मिल रहा है, तो उनके लिए एक बहुत अच्छा बता रहा हूँ। आप ये देख रहे हैं, ये देखिए, ये देख लीजिए। और ये पत्ता आप जिनको बीपी बढ़ा हुआ है, इसे पाषाण भेद भी बोलते हैं, पत्थर चटा भी बोलते हैं। ये देख लीजिए, सबके यहाँ मिल जाएगा। जिनको बीपी बढ़ा रहता है ना, उनको क्या करना चाहिए, इसके ये पत्ता है ना, एक पत्ता सुबह खाली पेट लेना चाहिए, धोके नहीं है अच्छी तरह से साफ करके नहीं है, इसको चबा चबा के नहीं है, चूसें इसको अच्छी तरह से खा जाएं। इसी तरह दोपहर में लेना है, इसी तरह को शाम को लेना है। इस प्रक्रिया को आप 20-25 दिन लगातार करेंगे तो आप देखेंगे आपका जो बीपी बढ़ रहा था भाइयों, बीपी पूरा नॉर्मल आने लगता है। इससे बीपी के लिए बहुत अच्छा उपाय है पत्थर चटा का पत्ता, सुबह दोपहर शाम खाएंगे। और भाइयों ये पथरी में भी काम करता है, जिनको पथरी हो जाती है उनको दो दो पत्ते लेने, दो पत्ते सुबह, दो पत्ते दोपहर, दो पत्ते शाम को। इस तरह लेते रहेंगे तो जो गुर्दे की पथरी है, पेशाब की नली की पथरी है, धीरे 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 पूरी तरह से ठीक हो जाती है। भाइयों ये रामबाण पौधा पत्थर चटा अपने घर पे लगाना चाहिए, नर्सरी में मिल जाता है। और भाइयों बहुत अच्छा पौधा। भाइयों मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करिए, शेयर करिए, फॉलो जरूर करिए। धन्यवाद।